चोटे से घर में चोटे से घर में अगनिवीर शहीद हुआ लैंड माइन ब्लास्ट में शहीद हुआ मैं उसे शहीद कह रहा हूँ मगर हिंदुस्तान की सरकार उसे शहीद नहीं कहते है नरेंद्र मोधी उसे शहीद नहीं कहते हैं नरेंद्र मोदी उसे अगनिवीर कहते है उस घर को पेंशन नहीं मिलेगी उस घर को कमपनसेशन नहीं मिलेगी शहीद का दर्जा नहीं मिलेगा और बिचारे बैठे हुए थे तीन बेहने थी एक साथ बैठे हुए थी रो रही थी आम जवान को पेंशन मिलेगी जरूर दुख होगा मगर हिंदुस्तान के सरकार आम जवान की मदद करेगी मगर अगनिवीर को जवान नहीं कहा जा सकता अगनिवीर यूज एंध्रो मजदूर है और आप उससे कहते हो उसको आप छे महीने की ट्रेनिंग देते हो छे महीने की ट्रेनिंग देते हो दूसरी तरफ चाहिना के जवान को पांच साल की ट्रेनिंग मिलती है राइफल लेकर उसके सामने ख़़ा कर देते हो उसके दिल में भाई पैदा करते हो एक जवान और दूसरे जवान के बीच में फूट डालते हो कि एक को पेंशन मिलेगी, एक को शहीद का दर्जा मिलेगा, दूसरे को नहीं मिलेगा और फिर अपने आपको देश बक्त कहते हो, यह कैसे देश बक्त है फिल्म स्टार जैसी फोटो थी उस लड़के की, फिल्म स्टार, बॉलीवुद स्टार की फोटो थी, मैं सोच रहा था, देखो, इस इस युवाने जान दी, स्टार, जान दी, अध्यक्स महोदे एक आद्यक्स महोदे, मैं दीचर ऑख से या दोड़के कोलना है। गलत बयानी करके सवन को गुमराह करने की कोशित नहीं है। स्पीकर सर देखिए राजनाथ सिंग जी की एक राय है। मेरी एक राय है। सच्चाई अगनीवीरों को मालुम है। हमें बोलने की जरुवत नहीं है। अगनीवीर को किस चीज का सामना करना पड़ता है। शहीत का दर्जा मिलता है या नहीं मिलता है। कॉंपनसेशन मिलता है नहीं मिलता है। टेंशन मिलती है नहीं मिलती है। वो उसको मालुम है। अब सदन के सामने दो स्ट्रेटमेंट हुए है। एक हुआ दिपस्ट के नेता का दूसरा हुआ मान्या रागना सिंग जी का रक्षामंत्री जी का। यह कहते हैं कि एक करोर रुपया नहीं मिलता है। शी रागना सिंग ने अधिगरुत रुप से कहा कि मारे जाने वाले अगनीवीर को जो सही दोता है उसको एक करोर रुपया मिलता है। उनको फैक्षुएल पॉदिस्स सदन पर रखनी चाहिए मान्यवर। यह सदन जूट बोलने की जगा नहीं है मान्यवर। यह सच पूलना चाहिए। और अगर अगर यह नहीं रखते हैं तो उनको यह सत्यापन नहीं करते हैं अपने स्टेट्मेंट का। तो उनको सदन और देश से और अगनी वीरों से मात्वी मांगनी चाहिए मनें अगनी वीर की अगनी वीर की सचाई मैंने फ्लोर अवदाउस पर रखी है और राजनाथ सिंग जी ने भी कहा है जो रियालिटी है वो हिंदुस्तान की सेना को मालूम है वो अगनी वीरों को मालूम है उनके कहने से या मेरे कहने से कोई फरक नी पड़ता सचाई को उनको मालूम है उनको मालूम है सचाई कौन बोल रहा है गरो मत गरो मत सचाई को कि …… सचाई को में बोल रहा है अभी माने ग्रेमंत्री जी ने जो बात रखे हैं कि दो स्टेटमेंट जो रक्षा मंत्री जी ने बताया सदन को और माने विपक्स के नेता राउल गांदी जी ने तो स्टेटमेंट रखा है इसमें इन्हों ने जो कहा है कि रक्षा मंत्री बोलने से क्या फरक पड़ता है इतना हलक पुलका कैसे स्टेर्मेंट दे सकता है लीडर ऑफ उपोजिसें इसलिए सर इन्हों ने जो जो बात रख़ा है पुश्पी करना चाहिए और हम लोग में सांदियम का मताबिक अपना बार रखेंगे सर और स्पीकर सर देश की सेना जानती है पुरा देश जानता है कि अगनिवीर स्केम सेना का स्कीम नहीं है पी एमो का स्कीम है और पुरी सेना जानती है जैसे है जैसे नोट बंदी की गई वेसे ही आर्बिर्ट्री तरीके से मैं अज्यक्ट मैं नेटा प्रतिपक्षे बिनम्रता पूर्व करनोद करना से आता हूँ कि किर्प्यावा सदन को गुमराह करने की कोशिश ना करें अगनिबीर योजना के संबंध में बहुत सारे लोगों से 158 आर्गनाईजेशन के साथ सीधा संबाद अस्ता पे दुगा है उनके सिधाव लिए गए हैं तब यह अगनिबीर योजना लाई गई है और बहुत सोच शमशकर यह योजना लाई गई है और मैं यह भी अस्मश कर देना चाहता हूँ इस प्रकार की योजनाएं दुनिया के कई डेसों में है यूएस पे है यूके में है वहाँ पर किसी को कोई किसी प्रकार की आपत्ती नहीं है अब बिना अगनिबीर योजना के बारे में समझे बिना उस संबंध में कोई पुरी जानकारी हासिल किये इस तरीके से सदंग को गुबरा करना इसे कडाथ उचित नहीं थारा जा सकता महोद है मैं तो आप से यह अदोत करूँगा इसे सदंग की कारवाई से बाहर निकाला जाना जो आपको देखिए सिंपल सी बात है स्पीकर सर इनको अगनीवीर अच्छा लगता है आप उसको रखिए हम उसको बदल देंगे हटा देंगे सिंपल सी बात है हमारी सरकाराई के अगनीवीर को हम अटा देंगे क्योंकि हम सोचते हैं कि अगनीवीर सेना के खिलाफ है, जवानों के खिलाफ है, देश बक्तों के खिलाफ स्कीम है, हम इस स्कीम को नहीं चाहते हैं पहली बार हिंदुस्ताइन की हिस्ट्री में जनता से स्टेट्स छीने गए हैं जंबू कश्मीर लदाक से आपने पहली बार स्टेट्स छीना है, मनिपूर को मनिपूर को आपने सिविल वार में डुबा दिया है मनिपूर को आप